नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं वन इंडिया और मैं हूं आपका दोस्त प्रशांत। भारत और इंग्लैंड के बीच चौथा T20I मैच खेला गया Narendra Modi Stadium में और ये मैच रोमांच की जैसे पराकाष्ठा पर पहुंच गया। बेहद शानदार मुकाबला टीम इंडिया के लिए करो या मरो का मुकाबला था और टीम इंडिया ने आखिरी ओवर में इस मुकाबले को जीत कर सीरीज को ना सिर्फ दो-दो से बराबर कर लिया, बल्कि अब जो फैसला है वो आखिरी मैच में होगा कि कौन इस सीरीज को जीतेगा। ये मैच शुरुआत के जो तीन मुकाबले थे उनकी तरह नीरस नहीं रहा, ये मुकाबला बेहद रोमांचक रहा। पहले टीम इंडिया ने जिस तरीके से बल्लेबाजी की और उसके बाद गीली गेंद पर जिस तरीके से उसको डिफेंड किया वो बेहद शानदार था। मैच की अगर बात करें तो Eoin Morgan ने टॉस जीता था और गेंदबाजी चुन ली थी उन्होंने पहले, और टीम इंडिया की शुरुआत एक बार फिर खराब रही थी। रोहित शर्मा 12 गेंदों पर 12 रन बनाकर आउट हुए, लेकिन नंबर 3 पर बल्लेबाजी आज विराट कोहली करने नहीं आए थे, Suryakumar Yadav आए और उन्होंने क्या बल्लेबाजी की। एक तरीके से देखा जाए तो उनका डेब्यू मुकाबला था, क्योंकि अपने पहले मुकाबले में उनको बल्लेबाजी नहीं मिली थी, लेकिन आज बल्लेबाजी मिली और क्या खूब बल्लेबाजी की उन्होंने। उनके आउट को लेकर एक बड़ी बहस जरूर छिड़ गई है इंटरनेशनल क्रिकेट में, लेकिन उन्होंने एक शानदार बल्लेबाजी की, एक शानदार अर्धशतक जड़ा और जब तक वो बल्लेबाजी कर रहे थे टीम इंडिया एक बड़े स्कोर की ओर बढ़ती हुई नजर आ रही थी। Suryakumar Yadav ने 31 गेंदों पर संतावन रनों की पारी खेली, जिसमें 6 चौके और 3 छक्के लगाए। इसके अलावा अगर बात करें तो ऋषभ पंत ने 23 गेंदों पर 30 रन, वहीं श्रेयस अय्यर ने 18 गेंदों पर 37 रनों की पारी खेली और टीम इंडिया ने 20 ओवर में 8 विकेट खोकर 185 रन बनाए थे। बड़ा टारगेट था। इसके बाद जब लक्ष्य का पीछा इंग्लैंड करने उतरी तो इंग्लैंड की भी शुरुआत आप कहें तो अच्छी नहीं थी। जॉस बटलर सिर्फ 9 रन बनाकर वापस पवेलियन लौट गए थे, लेकिन इसके बाद जेसन रॉय और फिर डेविड मलान के बीच एक पार्टनरशिप हुई, लेकिन जो मैच पलटा वो कह सकते हैं कि Ben Stokes और Jonny Bairstow की पार्टनरशिप ने दोनों जिस अंदाज में बल्लेबाजी की, मैच पूरी तरीके से अपने पकड़ में इंग्लैंड ने एक समय कर लिया था। Ben Stokes 23 गेंदों पर 46 रन बनाकर आउट हुए। वहीं अगर बात करूं मैं Jonny Bairstow की तो 19 गेंदों पर 25 रन बनाकर वो आउट हुए और दोनों के बीच 50 रनों से ज्यादा की साझेदारी हो गई थी। लेकिन इसके बाद जो एक कह सकते हैं कि जो ब्रेक थ्रू दिलाने का काम किया, पहले तो राहुल चहर ने Jonny Bairstow का विकेट निकाला, उसके बाद फिर एक ही ओवर में लगातार 2 गेंदों पर Shardul Thakur ने पहले Ben Stokes और उसके बाद Eoin Morgan का विकेट निकालकर टीम को जो है पटरी से उतार दिया। हालांकि तेज गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार ने भी शानदार ओवर किया, लेकिन आखिरी ओवर एक बार फिर रोमांच हो गया था क्योंकि 23 रन चाहिए थे और फिर जोफ्रा आर्चर ने एक पहले चौका फिर छक्का। हालांकि इसके बाद फिर Shardul Thakur ने शानदार वापसी की, हालांकि 2 वाइड भी फेंके थे आखिरी ओवर में, लेकिन उन्होंने शानदार गेंदबाजी करते हुए टीम इंडिया को बेहद रोमांचक अंदाज में आठ रनों से जीत दिला दी। इंग्लैंड की टीम 20 ओवर में 177 रन ही बना पाई। और भारतीय टीम की गेंदबाजी की बात करें तो सबसे ज़्यादा विकेट Shardul Thakur ने ही लिए। उन्होंने चार ओवर में बयालीस रन दिए और तीन विकेट हासिल किए। इसके अलावा हार्दिक पांड्या ने चार ओवर में सिर्फ़ सोलह रन, सिर्फ़ सोलह रन देकर दो विकेट। वहीं राहुल चहर ने चार ओवर में पैंतीस रन देकर दो विकेट। वहीं भुवनेश्वर कुमार को चार ओवर में तीस रन देकर एक विकेट दिया। वे सबसे महँगे वॉशिंगटन सुंदर रहे, जिन्होंने चार ओवर की गेंदबाजी में बावन रन दिए और कोई विकेट वो हासिल नहीं कर सके। सीरीज़ का पांचवा और अंतिम टी ट्वेंटी मैच, जिससे ये डिसाइड होगा कि ये सीरीज़ कौन जीतेगा, वो 20 मार्च को Narendra Modi Stadium में ही खेला जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।